Hello friends, welcome to Success Dreamers The Avengers. I hope all of you will be all right. और आज के इस वीडियो में दोस्तों हम डिस्कस करने वाले हैं आपके दिल्ली यूनिवर्सिटी के स्कूल ऑफ ओपन लर्निंग और नॉन कॉलेजिएट के थर्ड ईयर के करंट स्टूडेंट्स और सेकेंड ईयर के एक्स स्टूडेंट के जो ऑनलाइन एग्जाम हुए हैं, जिसे हम ओपन बुक एग्जाम कह रहे थे, उनके बारे में। तो बेसिकली आपके जो फाइनल ईयर के स्टूडेंट्स हैं उनके ऑनलाइन जो है ओपन बुक एग्जाम फिनिश हो चुके हैं और जो सेकेंड ईयर के एक्स स्टूडेंट थे उनका आज मैक्रो इकोनॉमिक्स का टेस्ट है, उसके बाद उनके भी एग्जाम ऑनलाइन बेसिस पे बेसिकली खत्म हो जाएँगे। तो हमारे दिमाग में दोस्तों दो चीजें आती है कि अब रिजल्ट हमारा कब तक डिक्लेयर होने वाला है और दूसरी चीज जो हमने एग्जाम दिए हैं उनका असेसमेंट किस बेसिस पर किया जाएगा। तो दोस्तों सबसे पहले हम बात करते हैं आपके रिजल्ट्स के बारे में कि आपके रिजल्ट्स प्रोबेबली कब तक डिक्लेयर हो जाएँगे। तो यहाँ पर एक बात आपको पता होगी और अगर नहीं पता है तो चलिए मैं आपको बता देता हूँ कि जिन लोगों के ऑनलाइन एग्जाम किसी रीजन से नहीं हो पाए, कोई टेक्निकल एरर हो गया और उनका एग्जाम जो है वो नहीं हो पाया, तो उस केस में डीयू ने उनको एक और अपॉर्चुनिटी दी है कि भाई वो फोर्टीन ऑफ सितंबर से ऑफलाइन एग्जाम जो है उसको परफॉर्म कर सकते हैं। तो चलिए अब देखिए जरा आप थोड़ी सी कैलकुलेशन अगर करते हैं तो आप देखेंगे कि भाई आपके जो ऑनलाइन एग्जाम है वो खत्म हो चुके हैं। Then अब फोर्टीन ऑफ सितंबर से ऑफलाइन एग्जाम जो बाकी बचे हुए बच्चे हैं जो किसी रीजन से एग्जाम नहीं दे पाए उनके होंगे। तो अराउंड टेन टू ट्वेल्व डेज अगर हम उसके लिए ले लेते हैं तो यहाँ पे हम 26 सितंबर से लेके 28 सितंबर तक पहुँच जाते हैं। That means अगर हम राउंड ऑफ कर ले तो सितंबर का पूरा महीना आपका खत्म हो जाएगा। तो अब यहाँ पर क्या हुआ दोस्तों, आपके एग्जाम खत्म हो चुके हैं। Then सितंबर में दोबारा से ऑफलाइन एग्जाम उन लोगों के होंगे जिन्होंने एग्जाम नहीं दिए। That means सितंबर तक तो आपका रिजल्ट आने के चांस कोई नहीं है। उसके बाद अगर हम इवैल्यूएशन के लिए 10 से 12 दिन का टाइम और जोड़ लेते हैं तो यहाँ पे 15 दिन और ऐड हो जाते हैं। तो इस हिसाब से अगर देखा जाता है तो आप मान के चलिए कि आपका जो रिजल्ट है, जो आपके थर्ड ईयर के स्टूडेंट्स हैं, करंट स्टूडेंट्स, और सेकंड ईयर के एक्स स्टूडेंट जिन्होंने अभी ऑनलाइन एग्जाम दिए हैं, आपका रिजल्ट जो है मिड नवंबर से पहले जो है किसी भी कंडीशन में डिक्लेयर नहीं हो सकता, जिसके पीछे मैंने आपको एक लॉजिक बताया कि क्यों ऐसा हो सकता है। तो मिड नवंबर या फिर उससे थोड़ा आगे आपका रिजल्ट जा सकता है। तो आप ये मान के चलिए कि भाई इतना टाइम तो मतलब अभी आपके एग्जाम कंडक्ट हो गए हैं तो इतना टाइम जो है एक डेढ़ महीना तो आपके एग्जाम के रिजल्ट आने में लगेगा ही। सबसे पहली चीज तो मैंने आपको बताई एग्जाम्स के बारे में, रिजल्ट्स के बारे में। तो चलिए अब हम बात कर लेते हैं आपके असेसमेंट के बारे में।
तो जिन लोगों ने भी एग्ज़ाम दिए हैं, बेसिकली आपको पता होगा कि आपको चार क्वेश्चन दिए गए थे हर एग्ज़ाम में, जिसको आपको राइट करना था, फिर स्कैन करना था और फिर सबमिट करना था। तो ज़्यादातर लोगों ने, आपको भी पता है कि वो जो एग्ज़ाम दिए हैं वो यहाँ वहाँ से हेल्प लेके, किसी ने गूगल से हेल्प ली, किसी ने फ्रेंड से हेल्प ली, ग्रुप्स बना के, सीनियर से हेल्प लेके अपने जो है एग्ज़ाम को अटेम्प्ट कर लिया। तो भाई एक चीज़ तो आप मान के चलिए कि आपके जो आपने एग्ज़ाम दिए हैं उसका असेसमेंट भी वैसे ही होने वाला है जैसे आपने एग्ज़ाम दिए हैं। मतलब आपने खाना पूर्ति के लिए एग्ज़ाम दे दिए तो एग्ज़ाम को चेक भी खाना पूर्ति के लिए ही करेंगे। आप ये मत सोचिए कि आपके हर क्वेश्चन का थोरो इवेल्युएशन किया जाएगा, उसके बाद उसको चेक किया जाएगा और मेरिट के बेसिस पे आपको नंबर दिए जाएँगे। यहाँ पे बेसिकली दिल्ली यूनिवर्सिटी को कुछ करना था ताकि वो आपको आगे भेज सके, थर्ड ईयर से आपको ग्रेजुएट कर सके। तो उन्होंने एक फॉर्मूला डिजाइन करा, आपके ऑनलाइन एग्जाम का एक सिस्टम बनाया ताकि आप एग्जाम लिखो, वो आपको नंबर दे और आपको ग्रेजुएट कर दे। बेसिकली सीधी सादी बात यह है। तो यहाँ पे मेरिट के बेसिस पे आपके एग्जाम्स को चेक नहीं करेंगे। आपने अगर एग्जाम जो है किए हैं, शीट्स को सबमिट करा दिया है, तो आपको 100% पास कर दिया जाएगा। ठीक है, तो आपको कोई चिंता करने वाली बात नहीं है कि मेरे एग्जाम के आंसर कैसे होंगे, क्या मैं फेल हो जाऊँगा या फेल हो जाऊँगी। अगर आपने आंसर दिए हैं तो आप पास तो 100% होंगे। दूसरी बात आती है नंबर की, कि भाई मैंने तो बहुत अच्छा एग्जाम का आंसर लिखा था, मेरे को नंबर ज्यादा मिलेंगे। तो ये भी आप छोड़ दीजिए बात कि भाई आपको नंबर ज्यादा मिलेंगे या कम मिलेंगे। आपके जो मार्किंग की जाएगी वो एवरेज बेसिस पर ही की जाएगी, मतलब एवरेज बेसिस पे आपको मार्क्स दिए जाएँगे। तो अगर आपने अपने एग्जाम सबमिट नहीं कराए हैं तो फोर्टीन्थ ऑफ सितंबर से आपको एक चांस और मिलेगा। प्लीज आप अपने एग्जाम को सबमिट करा दीजिए। अदरवाइज जिन लोगों ने एग्जाम नहीं दिए हैं तो उनको तो बैक मिल जाएगी और वो फेल हो जाएँगे, लेकिन जिन्होंने एग्जाम दिए हैं, ये मैटर नहीं करता कि एग्जाम कैसे दिए हैं, वो जरूर पास हो जाएँगे। तो यहाँ पे दो चीजें दोस्तों आपको याद रखनी है कि आपके जो रिजल्ट्स हैं वो मिड नवंबर या उसके बाद आने वाले हैं, और दूसरी चीज कि असेसमेंट जो है वो आपका प्रॉपर वे में नहीं होगा। आपका असेसमेंट जो है वो सिर्फ इस बेसिस पे किया जाएगा कि आपने एग्जाम्स को अटेम्प्ट करा है या नहीं करा है। इस रिगार्डिंग आपको कोई और इन्फॉर्मेशन चाहिए तो आप कमेंट बॉक्स में मेंशन कर दीजिए और चैनल को प्लीज याद से सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि फ्यूचर में कोई अपडेट आती है तो वो मैं आपको बता सकूँ। Thank you.